जैसा कि अभी तक हमने देखा था कि एंजेलिना और टेरी ने आपस में किस कर लिया था, वहाँ कुछ आदमी आकर एक फाइटर को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे और वो फाइटर अब सभी को पीटने लगता है। जब उन आदमियों को लगता है कि हम इसे नहीं हरा पाएँगे तो उनमें से एक शख्स अपनी बंदूक निकालकर उस पर शूट करने लगता है, लेकिन तभी टेरी वहाँ आकर उसे रोक देता है और फिर खुद उसके साथ वहाँ से भाग निकलता है। अब बाहर निकलकर वो फाइटर उसे अपना नाम जो हिगाशी बताता है और वो दोनों बात करना शुरू ही करते हैं कि तभी वहाँ टेरी का छोटा भाई आ जाता है और वो सीधे टेरी पर हमला कर देता है। एंडी अब बहुत अच्छा फाइटर बन चुका था और उन दोनों की बैटल देखने लायक होती है और दोनों लड़ाई में एक दूसरे को बराबर की टक्कर देते हैं, जिसके बाद फिर दोनों लड़ाई रोककर आपस में गले मिलते हैं। अब एंडी टेरी को जो के बारे में बताता है और कहता है कि जब जो को हमारे बारे में पता चला कि हम गीस से बदला ले रहे हैं तो ये भी हमारी टीम के अंदर जुड़ गया है। एंडी बहुत हड़बड़ी कर रहा था और कहता है कि अब हम तैयार हो गए हैं और हमें आज ही गीस के टावर में जाकर उस पर हमला कर देना चाहिए। लेकिन टेरी उसे शांति से सोच विचार करने को कहता है और कहता है कि वो साउथ टाउन का बहुत बड़ा आदमी है, जिस वजह से उसके चारों तरफ़ बहुत सारे बॉडीगार्ड्स मौजूद हैं। और फिर वो और भी बातें करते हैं और हमें पता चलता है कि जो बार के अंदर बॉडीगार्ड्स आए थे, वो गीस ने ही भेजे थे। टेरी सोच समझकर आगे कोई कदम उठाने की कह रहा था, लेकिन एंडी को गीस को मारने की जल्दी थी, क्योंकि उसे जल्दी से अपने पापा की मौत का बदला लेना था। उसने इतने साल वेट किया था और वो अब और ज़्यादा वेट नहीं करना चाहता था, इसलिए वो कहता है कि हम तीनों मिलकर गीस के बॉडीगार्ड्स को आराम से संभाल लेंगे। अब टेरी को गुस्सा आ जाता है और वो उसे डांट कर कहता है कि तुम्हारे अंदर पेशेंस नाम की चीज़ ही नहीं है, तुम्हें थोड़ा सोच समझकर फैसला लेना चाहिए। और अब इसी बात पर दोनों में बहस ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसमें एंडी अपनी बात रखते हुए कहता है कि वो दस साल से वेट कर रहा है और वो अब और ज़्यादा वेट नहीं करेगा। वो ये कहकर आगे बढ़ने लगता है और फिर आगे उसके सामने एक गीस टावर के अंदर जाने वाला लोड ट्रक आता है। वो तीनों लोड ट्रक से टकराने वाले थे, इसलिए ड्राइवर उनसे अब लड़ने लगता है। टेरी समझ जाता है कि उसे अब क्या करना है, इसलिए वो अब ट्रक के ड्राइवर को बेहोश करके ट्रक के ड्राइवर का भेस बनाकर अब गीस टावर के अंदर घुसने लगता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम क्यों और बाकी दोस्तों को देखते हैं जो एक बार से निकल रहे होते हैं और अब बेनीमारू ने बहुत ज़्यादा शराब पी ली थी, जिस वजह से गोरो को उसको अब उठाकर चलना पड़ता है। और फिर वो दोस्त रियो से अलविदा लेते हैं और रियो अब उनको ग्रीट करके यूरी का पता लगाकर उसका ध्यान रखने की रिक्वेस्ट करता है। अब वो दोनों एक दूसरे से गुड बाय कहते हैं और टूर्नामेंट के अंदर मिलने का डिसाइड करते हैं। अब क्यों गोरो और बेन्यूमारू वहाँ से जाने लगते हैं और रास्ते में क्यों टेरी के बारे में ही सोचता है कि आखिर वो कौन हो सकता है। असल में क्यों टेरी की फाइटिंग स्किल से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस है, इसलिए वो टेरी के साथ एक फाइट करना चाहता है। वहीं हम टेरी को देखते हैं जो ट्रक के अंदर बैठकर सीधे गीस टावर की तरफ़ जा रहा था। एंडी और जो ट्रक के पीछे वाले हिस्से में बैठकर खाना खा रहे थे और खूब मज़े कर रहे थे।
अब वो फिर फाइनली गीस टावर के एंट्रेंस पर पहुँच जाते हैं और वहाँ पर बिली उनकी एंट्री करता है। बिली को उन पर शक हो जाता है और वो ट्रक के पीछे जाकर ट्रक को खोलता है और फिर वहाँ जब उसे जो और एंडी दिखते हैं तो वो तुरंत उस पर हमला कर देता है। अब वहाँ बिली के साथ उसके बॉडीगार्ड्स भी उन पर हमला कर देते हैं और अब तीनों ट्रक से उतरकर सभी से फाइटिंग करने लगते हैं। वो तीनों बॉडीगार्ड्स को बहुत पीटते हैं और उनकी फाइटिंग स्किल्स देखने लायक होती हैं। लेकिन तब फिर वहाँ बिली भी अपनी स्किल्स को दिखाता है और अब हमें यहाँ से पता चलता है कि बिली भी एक उम्दा दर्जे का फाइटर है। बिली और टेरी आपस में लड़ते हैं और बिली टेरी को टक्कर दे और बिली टेरी को टक्कर दे पा रहा होता है। बिली फायर का यूज़ करता है और टेरी को मारने की कोशिश करता है, लेकिन टेरी पावर गीजर टेक्निक का यूज़ करके उसके अटैक से बच जाता है और फिर वहाँ विस्फोट हो जाता है, जिस वजह से उन तीनों को भागने का मौका मिल जाता है और वो वहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन तभी उनके ऊपर एक एनर्जी आकर गिरती है और फिर जब उन्हें होश आता है तो वो अपने सामने एक बहुत खतरनाक फाइटर को देखते हैं। अब वो फाइटर इन तीनों को मारने के लिए आगे आता है और इस फाइटर का ऑरा बहुत ज़्यादा था। वो तीनों भी अब फाइटिंग पोजीशन में आते हैं, लेकिन तभी जो स्क्रू ओपन टेक्निक का यूज़ कर देता है और वहाँ स्मोक क्रिएट हो जाती है और इस बात का फ़ायदा उठाकर अब वो तीनों वहाँ से भाग निकलते हैं। बिली अब उन्हें ढूँढने जाने लगता है, लेकिन वो फाइटर बिली को रोकता है और कहता है कि उन तीनों को जाने दो, तुम पहले ट्रक को खाली करो। वो फिर बिली को इस बात का ताना मारते हुए कहता है कि वो इन तीनों को रोक नहीं पाया और कहता है कि मुझे ऐसे कुत्ते नहीं चाहिए जो वफादारी के अलावा मुझे और कुछ ना दे सके। यानी वो उसे ये कहने की कोशिश कर रहा था कि तुम हमारे पालतू कुत्ते हो और वफादार हो, लेकिन तुम्हें पहरेदारी के अलावा कुछ नहीं आता। बिली को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था। वहीं हम फिर एक जासूस को देखते हैं, जो छत पर बैठकर इन सभी पर नज़र रख रहा था और अब बॉस का उसके पास कॉल आता है, जिस पर वो बॉस को सारी बातें बता देता है कि यहाँ अभी क्या क्या हुआ है। बात खत्म हो जाने के बाद अब बॉस उससे बातें करते हैं और हैरान करने वाली बात ये होती है कि बॉस को ये पता चल गया था कि ये जासूस अभी स्मोकिंग कर रहा है और ये सुनकर जासूस के होश उड़ जाते हैं और उसे समझ नहीं आता कि बॉस को ये कैसे पता चला कि मैं स्मोकिंग कर रहा हूँ। अब फिर हमें गीस हॉवर्ड को दिखाया जाता है और अब उसकी हमें बैक स्टोरी बताई जाती है। गीस हॉवर्ड जब छोटा था, तब वो स्ट्रोहिम कास्टल के अंदर रहता था। असल में वो अपने पापा की नाजायज औलाद था, जिस वजह से उसे उसके पापा की प्रॉपर्टी से बाहर निकाल दिया गया था। उसके छोटे भाई क्रॉसर ने उससे उसका सब कुछ छीन लिया था और अब वो उसे घर से भी निकालने लग गया था।
गीस इस बात का विरोध करता है और कहता है कि मैं भी इस परिवार का खून हूँ और जितना तुम्हारा हक है उतना मेरा भी हक है। लेकिन अब उसका छोटा भाई उसकी मम्मी के बारे में उसे याद दिलाता है कि कैसे वो एक छोटे परिवार से थी और कैसे वो एक नाजायज औलाद है। ये सुनकर गीस को गुस्सा आ जाता है और वो उससे लड़ाई करने लगता है। दोनों के बीच बहुत ज्यादा फाइट होती है, जिसके अंत में गीस पूरी तरह से हार जाता है। अब गीस और जीना नहीं चाहता था, लेकिन उसका ईविल भाई उसको मौत नहीं देता और कहता है कि तुम्हें अपनी असलियत पता होनी चाहिए और तुम्हें अब जिंदा रहकर अपनी इस असलियत को झेलना होगा। गीस उसे कहता भी है कि अगर तुमने मुझे जिंदा छोड़ा तो मैं एक दिन तुमसे बदला जरूर लूंगा, लेकिन फिर भी क्रॉसर उसे घर से निकाल देता है। अब गीस के मन में सिर्फ गुस्सा ही गुस्सा भरा था और वो फाइटिंग सीखकर अपना बदला लेना चाहता था। वो अब पूरी दुनिया में दर दर भटकता रहा और फिर उसे एक जगह जाकर एक टीचर मिला जिसने उसको फाइटिंग्स की सभी स्किल्स सिखाई, लेकिन लास्ट में एक हिडन टेक्निक जो एक सीक्रेट स्क्रोल में थी वो उस टीचर ने उसे नहीं दी। वो सीक्रेट रोल उसके साथ सीख रहे दोस्त को मिल गई थी और गीस को इस बात पर बहुत गुस्सा आया। उसने अपने इस दोस्त से वो सीक्रेट रोल जबरदस्ती छीनना चाहा, जिस वजह से उन दोनों में अब लड़ाई हो गई और लड़ाई के अंत में उसके दोस्त ने उसको बुरी तरह से हरा दिया। ये दोस्त और कोई नहीं बल्कि टेरी के पिता ही हैं। वो अब गीस को इस गुस्ताखी के लिए यहाँ से जाने का ऑर्डर दे देता है, लेकिन गीस उसे भी यही कहता है कि तुम मुझे मार दो और अगर तुमने मुझे नहीं मारा तो मैं एक दिन तुमसे बदला लेने आऊंगा। लेकिन अब भी वो गीस को नहीं मारते हैं और उसे वहां से बाहर निकाल देते हैं। अब कुछ समय बाद फिर गीस टेरी के पिता के घर आता है और वो टेरी के पिता को मारकर उसे वो सीक्रेट रोल ले जाता है और फिर यही गीस की पास्ट स्टोरी खत्म हो जाती है और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।